Hello students, last example discuss करेंगे हम, एग्जाम्पल नंबर 19। देखो क्या कह रहा है, ये आपके सामने फिगर है एक, एक ट्रायंगल एबीसी का, जिसके अंदर एक एंगल 30 डिग्री दिया है और ये साइड 10, ये साइड 10। अगर ये दोनों साइड 10 10 है तो हमें पता है ये क्या है, एक आइसोस्केल ट्रायंगल है। हम यहाँ पे लिख देते हैं गिवन कंडीशन डाल के, triangle ABC is an isosceles triangle. क्या है ये, एक आइसोस्केल ट्रायंगल। अगर ये आइसोस्केल ट्रायंगल है हमारे पास तो, तो अगर ये एक आइसोस्केल ट्रायंगल दे रखा है तो आपको पता है ऑपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं ना। तो ये भी x, ये भी x। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं x plus x plus thirty degree equals to 180 degree. ये क्या है आपके पास, 180 डिग्री क्यों आएगा यहाँ पे, सम ऑफ ऑल एंगल्स। इसको सॉल्व करोगे तो two x equals to one fifty degree हो जाएगा, ओके, और x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 75। अब आप देखो angle A B C equals to angle A C B equals to कितना हो गया हमारे पास, 75 हो गया। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? बिल्कुल आ गया सर, बिल्कुल आ गया। ये भी 75, ये भी 75। अब ध्यान देना इस डायग्राम पर, क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे। ये एक सेंटर पॉइंट है, है ना, ऑब्वियस ही बात है। इसने बोला क्या है, a cow is tethered to point A पर एक मैंने काउ बांध दी है, ठीक है, और रस्सी जो है वो 12 सेंटीमीटर है, यानी ये जो 10 थी उसके बाद 2 सेंटीमीटर और मैंने प्रोड्यूस कर दिया रस्सी को, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे A B produced to E and A C produced to F, F तक। सो हम यहाँ पर कह सकते हैं ए ई जो है वो कंप्लीटली 12 सेंटीमीटर हो जाएगा एंड बी ई जो है आपका वो 2 सेंटीमीटर हो जाएगा। बताओ यहाँ तक समझ में आ गया कि ये 2 सेंटीमीटर, ये 10 सेंटीमीटर, ठीक है सर। अब आगे इसने बोला क्या है, इसने बोला neither a rope can not the cow is allowed to enter angle ABC. इस एंगल एबीसी के अंदर जो है, इस एंगल एबीसी के अंदर जो है वो ना तो रस्सी आनी चाहिए ना फिर ना ही काउ आनी चाहिए एंटर। उसके अलावा आप काउ को कहीं भी चरा लो, ऑब्वियसली बात है काउ के पास अगर 12 सेंटीमीटर रस्सी है तो काउ पूरा ऐसे राउंड घूम सकती है अपने पॉइंट से और कुछ भी यहाँ से चढ़ सकती है, यानी पूरा एरिया, समझ गए। और देखो काउ इसके इस एंगल के अंदर एंटर नहीं कर सकते, लेकिन काउ अगर इस रस्सी पर है तो वो यहाँ भी तो एंटर चढ़ सकती है, ये पॉइंट भी तो उसके में ही आएगा, ये पॉइंट भी तो आएगा। तो देखो ये अगर 75 है तो पहली बात तो ये एंगल कितना होगा, 105 होगा। कैसे पता लगा, टोटल 180 होता है, 180 में से लेस करोगे 105 आ जाएगा, ये एंगल और ये एंगल। लीनियर एग्जाम की बात कर रहा हूँ, समझ गए यहाँ पे, ठीक है सर। ये 105 आ गया और ये मेरे पास 75 आ गया, ठीक है सर। और देखो आगे, अगर ये मेरे पास 105 एंगल आ गया, ये मेरे पास 75 आ गया है। अब देखो काउ पहले यहाँ से लेके यहाँ तक चलेगी, पहले बाहर वाला पूरा एरिया यूँ, आपको पता है अंदर 30 डिग्री है तो बाहर कितना होगा, 330 डिग्री होगा। कैसे पता लगा, टोटल 360 होता है, 360 में 30 लेस करोगे ये बचा हुआ निकल जाएगा 330 डिग्री। ठीक है, ठीक है सर। अब निकालते हैं अपन ग्रेजिंग एरिया। आ जाओ नेक्स्ट लेवल, यहाँ तक पहुंच कर एक बार कॉपी कर लेना, समझा दिए मैंने सारे पॉइंट्स कि किस तरीके से हम यूज ले रहे हैं। अब हम लिख रहे हैं area which can be graze by cow. Cow किस किस को चलेगी, थीटा बाय 360। पहले तो वो इस थीटा बाय 360 को, यानी 330 degree upon 360 degree into pi into R. Radius कितना हो जाएगा टोटल, अगर आप रेडियस देखोगे यहाँ से यहाँ तक कितना है अपने पास 12 है, प्लस अब देखो नीचे काउ यहाँ से भी तो चढ़ सकती है, इस एरिया को भी, यहाँ भी चढ़ सकती है, इसके अंदर नहीं जाना लेकिन यहाँ तो चढ़ सकती है वो अपनी रस्सी का यूज करते हुए। बिल्कुल सर, तो यहाँ अगर रस्सी है तो यहाँ से लेके यहाँ तक रस्सी 2 सेंटीमीटर की है, कितने की है, 2 सेंटीमीटर की है। और ऐसे दो जगह चढ़ सकती है वो, इस जगह भी चढ़ सकती है और इस जगह भी चढ़ सकती है। पहले यहाँ होगी फिर वो यहाँ होगी, रस्सी से घूम के यहाँ आ सकती है ना भाई, इस पॉइंट से इस पॉइंट पे। ठीक है, तो ये कितना एंगल है 105, तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ 105 degree upon 360 degree into pi into radius कितनी है 2, और ये सब के आगे मैं लगा रहा हूँ 2 से मल्टीप्लाई। क्यों कर रहा हूँ आगे 2 से मल्टीप्लाई, ऐसे दो जगह होंगे, दो कोने होंगे जहाँ पे वो चलेगी, है ना, एक तो इस जगह और एक इस जगह। ठीक है सर, अब इसमें से कॉमन निकाल लो सबसे पहले आप, सबसे इजी स्टेप यही है। सबसे इजी स्टेप के हिसाब से चले हम तो हम यहाँ पे कॉमन निकालेंगे कितना, पाई बाय 360 इंटू यहाँ पर 12 है, यहाँ पे टू टू ज़ा फोर है, मैं एक यहाँ पे 4 भी कॉमन निकाल रहा हूँ। अब देखो अंदर क्या क्या बचेगा आपके पास, देखो यहाँ पे 360 चला गया, पाई चला गया, और यहाँ से एक 4 चला गया, यहाँ तो 330 बचा, और यहाँ 12 का स्क्वायर है, 12 का स्क्वायर का मतलब 3 into four into three into four, ये तो हुआ इसका मतलब। इसमें से मैंने एक 4 बाहर ले गया हूं मैं, तो कितना बच गया अंदर, 3 इंटू थ्री इंटू फोर बच गया अंदर, सिंपल, समझ गए। ठीक है सर, यहाँ आ जाओ, यहाँ पर से अपन ने एक फोर एक टू और छोड़ दिया क्या, चलो इसको भी ले लेते हैं वैसे कॉमन। ठीक है भाई, देखो टू इंटू वन जीरो फाइव बच गया मेरे पास, पाई चला गया मेरे पास, 360 चला गया, टू टू ज़ा फोर चला गया, ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। ठीक है, फोर नाइन ज़ा थर्टी, नाइन्टी आ गया। और भी हम इसमें से कॉमन निकाल सकते हैं चीजें, है ना, कॉमन निकालने से थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। चलो निकालो, देखो कॉमन निकालने के लिए भी फैक्टर करना जरूरी है, तो इन सबके फैक्टर करो पहले आप। आ, देखो यहाँ से 10 निकल सकता है और यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन निकल सकता है। ओके, तो 105 के पहले टुकड़े करो, कितने हो जाएंगे, तो मैं पहले टुकड़े लिख देता हूँ एक बार, है ना। देखो ये है आपका thirty three into ten into three three ज़ा नाइन है। ओके, चाहो तो उसको थ्री इंटू थ्री भी लिख सकते हो आप, है ना।
ये ओके थ्री इंटू थ्री और ये फोर है, इसको चाहो तो टू इंटू टू से भी काम चल जाएगा। प्लस यहाँ देखो वन जीरो फाइव के टुकड़े करेंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन फाइव ज़ा, ठीक है, फाइव वन ज़ा और फाइव टू ज़ा। ट्वेंटी वन की जगह हम क्या लिख सकते हैं, थ्री सेवन ज़ा, ठीक है। अब टुकड़े निकालो, एक सेकेंड, पाई बाय नाइन्टी डिग्री, और अगर मैं यहाँ से कॉमन निकालता हूँ तो देखो मैं यहाँ से क्या क्या निकाल, टू और थ्री, टू और थ्री कॉमन आ गया तो सिक्स कॉमन आ गया आपके पास, कितना आ गया, सिक्स कॉमन आ गया। अब अंदर कितना बचा, थर्टी थ्री बचा, टेन बचा, एक और थ्री बचा, थ्री टू तो चला गया और एक और टू बचा। प्लस यहाँ देखो, यहाँ पर सर हमारे पास टू और थ्री दोनों चलेगा, सेवन फाइव से थर्टी फाइव बच गया, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ू, चलो नेक्स्ट देखो भाई, एक सेकंड यार, इसको थोड़ा सा साफ कर देते हैं, कितना है ये सिक्स। एक बार फिर से स्टेप बता रहा हूँ, मैंने यहाँ से पाई निकाल दिया, मैंने यहाँ से थ्री सिक्सटी निकाल दिया। ट्वेल्व का मतलब होता है थ्री थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व पे क्या लगा हुआ है, स्क्वायर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये फोर टाइम है वैल्यू, तो अपन ने यहाँ पे देखो थ्री थर्टी अंदर बच गया और इसमें से थ्री और थ्री बच गया और एक फोर बच गया। यहाँ पर देखो ये टू बच गया एज it easy, और यहाँ पर ये वन जीरो फाइव बच गया, थ्री सिक्सटी चला गया, ये चला गया, टू टू ज़ा फोर भी चला गया। अब इसके मैंने टुकड़े करे, थर्टी थ्री इंटू टेन किया पहले, फिर थ्री थ्री रखा, फिर फोर के टू इंटू टू रखा, फिर टू इंटू थ्री सेवन ज़ा, और सॉरी थ्री सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन हो जाएगा, ट्वेंटी वन को फाइव से करें फाइव वन ज़ा और फाइव टू ज़ा टेन। तो इसके अपन ने फैक्टर कर लिए, फैक्टर करने के बाद अपने कॉमन निकाला, क्या निकाला, केवल टू और थ्री जो है, और टू और थ्री जो है अपन उसको उठा के बाहर ले गए, ठीक है सर। अंदर बच गया thirty three into ten into thirty three into ten into three into ये टू, यहाँ पे कितना बच गया, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव बच गया। यहाँ तक मेरे ख्याल में समझ में आ गया होगा ना। इसको हटा देते हैं अपन यहाँ से, एक मिनट, अबे हट जा जल्दी से यार, बड़ा टाइम ले लिया इसने तो, बस ये लास्ट, ओके। हाँ भाई देखो आगे क्या हुआ कैलकुलेशन में, यहाँ से सिक्स से कटेगा ये, ओके, सिक्स वन जा कितना हो जाएगा सिक्स, इसको हम टू से कट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। देखो भाई थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये थर्टी, और ये टू से करेंगे तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन। बताओ समझ में आ गया क्या? हाँ सर आ गया। आगे देखो यहाँ पे कितना बच गया, पाई बाय फिफ्टीन बच गया यहाँ पे, और अंदर यहाँ पे कितना बचा है, इन सबको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री थर्टी, टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस थर्टी फाइव मल्टीप्लाई करो, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, वन एट, सिक्स थ्री ज़ा एटीन और सिक्स थ्री ज़ा एटीन और वन नाइनटीन, ये पाए है। हम ऐड करो इनको, थ्री फाइव एट थ्री कितना हो जाएगा, इलेवन टू जीरो वन फाइव, ठीक है सर। फाइव के टेबल से फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। अब आपको सिंपली क्या बच गया आपके पास, देखो pi into four zero three divide by three centimetre square. आया कुछ समझ में? ठीक है सर। अब क्या करना है, डायरेक्टली आपको देना डिवाइड। आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर, यहाँ से कितना बच गया, four zero three pi by three, four zero three pi by three centimetre square. देखो डिवाइड करो फोर जीरो थ्री से, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन बाय थ्री। अगर मैं इसको पॉइंट्स में ना लिख के मिक्स फ्रैक्शन में लिखूँ तो one thirty four one by three pi centimetre square. और अगर पॉइंट्स में करना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट लगाया जीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन जीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन ही चलता रहेगा। तो one thirty four point three three भी लिख सकते हो आप यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों में कोई दिक्कत नहीं। पाई लगा देना भाई आप, पाई अपन ने सॉल्व नहीं किया है यहाँ पे, ठीक है, कर लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप into twenty two by seven या थ्री पॉइंट वन फोर कर लेना, ठीक है। समझ में आ गया। ये हो गए कंप्लीट आपके एग्जाम्पल्स। अब सीधे अपन मिलेंगे Exercise 4.1 के साथ, ठीक है। खुद से एक बार करने की कोशिश करना, नहीं आते तो फिर अपन हैं आपके साथ में, ठीक है। चलो।